जी, एक छोटा सा इंट्राडे Monitoring को भी शायद Monitoring की तरफ भी सेबी का रुझान ज़्यादा दिख रहा है। संभवतः अब चार बार जांच के दौरान अगर आपके जो सीमा से अधिक ट्रेडिंग होती है तो उसमें एक्सचेंज भी हस्तक्षेप करेगा। थोड़ा इसको बताएं, क्या एक आम निवेशकों के हित को सुरक्षित रखने के साथ साथ इंट्राडे ट्रेडिंग में Monitoring भी बढ़ाना चाहता है SEBI?
Monitoring का इसका मतलब सीधा सा ये है कि अभी ये होता है कि जो नियम है वो end of the day monitoring होती है, यानी आप एज ए ब्रोकर या एज ए क्लाइंट आपकी जो पोजीशन लिमिट है वो सीमा से बाहर तो नहीं जा रही है, ये चेक होता था एंड ऑफ the day में, यानी जब कारोबार ख़त्म हो गया तब। तो उस वक्त चेक करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि अगर आपने दिन में ही ब्रीच कर लिया और इस तरह से अगर बड़े पैमाने पर लोग ब्रीच करने लगे तो पूरे सिस्टम के लिए रिस्क हो जाएगा। तो ये है कि दिन में चार बार जो है वो उनके स्नैप्स भेजे जाएंगे और वो एक्सचेंज तय करेंगे उनको किस टाइम पर भेजना है। ये अब भी आ, दूसरी चीज़ों में होता है, ये आ, दूसरी I think मेरे हिसाब से मार्जिन वगैरह में होता है, ये चेक होती हैं चीज़ें। तो अब ये केवल पोजीशन लिमिट चेक करने के लिए होगा और दिन में चार बार ये भेजा जाएगा, ट्रेडर को भेजा जाएगा यानी ब्रोकर को भेजा जाएगा और क्लाइंट के पास भी इंफॉर्मेशन जाएगी कि आपकी पोजीशन जो है वो लिमिट जो है वो बढ़ एक्सीड हो गई है, तो इसके ऊपर आप सौदे नहीं कर पाएंगे। तो एक तरह से एक अलर्ट का सिस्टम है ताकि रिस्क जो है वो बिल्डअप नहीं हो क्लियरिंग कॉरपोरेशन और एक्सचेंज पे।
All right.